नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कुंडली विश्लेषण। ये मैं आपके सामने चौथी कुंडली पेश कर रही हूँ। आज मैं आपके सामने वो विषय लेके आया हूँ जिसकी काफ़ी चर्चा रहती है और मेरे पास यूट्यूब पे कमेंट बॉक्स में काफ़ी कमेंट पूछे जाते हैं कि क्या हमारा प्रेम विवाह होगा। आपके सम्मुख लड़की की कुंडली है और लड़के की कुंडली है। ये कुंडली मेरे पास आई है जिसमें मुझसे ये प्रश्न पूछा गया है कि क्या इन दोनों का विवाह हो सकता है। ये लड़की की लगन कुंडली है, ये लड़की की चंद्र कुंडली है, ये लड़के की लगन कुंडली है और ये लड़की की, लड़के की चंद्र कुंडली है। अब हम इस वीडियो में हम देखेंगे कि आज इस विश्लेषण में हम देखेंगे कि इनकी कुंडली में प्रेम विवाह के कितने योग हैं। सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं कि प्रेम विवाह के लिए हम कौन सा भाव देखते हैं कुंडली का। कुंडली का जो सप्तम भाव होता है वो होता है शादी का भाव, और जो पंचम भाव होता है वो प्रेम का भाव होता है। इसलिए प्रेम विवाह के लिए जरूरी है कि कुंडली के पंचम और सप्तम भाव के स्वामी का आपस में संबंध हो। कैसे? कि या तो पंचम और सप्तम भाव के स्वामी इकट्ठे बैठे हों, या एक दूसरे को दृष्टि देते हों, या एक दूसरे से राशि बदल के बैठे हों, वो जरूरी है। और इस योग में अगर नवे भाव का स्वामी भी शामिल हो जाता है तो ऐसी स्थिति में जातक का अंतर्जातीय विवाह होता है, जातक अपनी जात को छोड़कर दूसरी जात में विवाह करता है। तो दो बातें हो गई, एक तो प्रेम विवाह के लिए हम देखेंगे पंचम और सप्तम विवाह, और अंतर्जातीय विवाह के लिए देखेंगे पंचम और सप्तम विवाह के साथ नवे भाव का संबंध अगर बन रहा है तो जातक का अंतर्जातीय विवाह होगा। आइए हम इस कुंडली में देखें। सबसे पहले मैं आपको छोटा सा परिचय दे दूं। ये जो लड़की है ये सरकारी नौकरी में कार्यरत है और अपने जन्म स्थान में जहाँ रहती है वहीं पे इसकी नौकरी लगी हुई है। कुंडली इसकी बहुत अच्छी है और इसकी कुंडली में जीवन में आगे बढ़ने के सारे योग हैं। साथ ही इसकी कुंडली विदेश में जाने का भी देती है संकेत, क्योंकि लग्नेश द्वादश में गया हुआ है और उसकी लग्नेश चंद्र के संग केतु की होती है, जो इस बात का संकेत है कि जाति का एक समय होगा जब विदेश भी जाएगी। लड़की की कुंडली काफी अच्छी है। दूसरी तरफ लड़का है, ये भी सरकारी नौकरी में कार्यरत है और ये अपने जन्म स्थान से दूर जाके कार्यरत है और इसकी कुंडली में भी ग्रहों की स्थिति काफी अच्छी है। लग्नेश स्वराशि का है और सप्तम भाव में कर्क राशि का गुरु विद्यमान है। अब हम सबसे पहले देखते हैं कि प्रेम विवाह के हिसाब से कुंडली क्या कहती है। लड़की की कुंडली अगर हम देखें तो कर्क लगन की कुंडली है। पहले में कर्क राशि, सिंह राशि में गुरु, धनु राशि में राहु, सप्तम भाव में मकर राशि में मंगल, शुक्र, शनि, अष्टम भाव में सूर्य व बुध और द्वादश भाव में चंद्र व केतु की होती। अब हम लड़की की कुंडली में देखते हैं प्रेम विवाह का योग कैसे बना। पंचम भाव का स्वामी, पंचम भाव का स्वामी सप्तम भाव में बैठा हुआ है उच्च का होकर, और सप्तमेश शनि के संग उसकी युति है। यानी जो मैंने आपसे कहा था कि पंचमेश और सप्तमेश की युति होनी चाहिए, वो इस लड़की की कुंडली में स्पष्ट रूप से बनकर आ रही है कि पंचमेश उच्च का होकर सप्तम भाव में विद्यमान है, उसकी सप्तमेश शनि से युति है और जो नवम भाव का स्वामी है गुरु, वो वक्री होकर यहाँ बैठा है तो उसका मतलब गुरु यहाँ से इफ़ेक्ट दे रहा है तो गुरु से भी दृष्टि संबंध है पंचमेश और सप्तमेश का। इसलिए इस लड़की की कुंडली तैयार है अंतर्जातीय विवाह के लिए, ये लगन कुंडली। अब हम इस लड़की की चंद्र कुंडली में आए तो पंचम भाव का स्वामी शुक्र अष्टम में है और नवम भाव का स्वामी शनि भी उसके संग युति बना रहा है और जो सप्तम भाव का स्वामी गुरु है वो भी यहाँ वक्री होकर दूसरे भाव से पंचमेश और नवमेश के संग युति बना रहा है। यानी इस लड़की की लगन कुंडली और चंद्र कुंडली दोनों में ही प्रेम विवाह का योग है। इस प्रकार इस लड़की की कुंडली में हंड्रेड परसेंट प्रेम विवाह का योग है। और दूसरी लड़की की कुंडली में मंगल मकर राशि में विद्यमान है। लड़की काफ़ी बोल्ड है, यानी इसमें हिम्मत है कि अगर से किसी कोई भी परिस्थिति आ जाए तो हर परिस्थिति का सामना करने के लिए तैयार है। और इसमें डिसीज़न लेने की भी क्षमता है, क्योंकि चर लगन की जातिका है तो जल्दी से डिसीज़न लेती है और डिसीज़न पर कायम भी रहती है। हम लड़के की बात करें तो लड़के की मकर लगन की कुंडली है, लगन में शनि है, राहु है, कुंभ राशि का चंद्रमा है, पंचम भाव में मंगल मकर राशि, मंगल वृषभ राशि का वक्री अवस्था में है, सप्तम भाव में गुरु कर्क राशि में है, केतु के संग युति है, द्वादश भाव में धनु राशि में सूर्य, बुध व शुक्र की युति है। हम इस लड़के की कुंडली में देखें कि प्रेम विवाह की क्या स्थिति है। पंचमेश शुक्र पंचमेश शुक्र द्वादश में गया हुआ है और उसकी भाग्येश यानी नवेश बुध के संग युति है। पर आप यहाँ देखिए कि लड़के की जो लगन कुंडली है उसमें पंचमेश और सप्तमेश का कोई संबंध नहीं बन रहा। सप्तमेश तो चंद्रमा है और वो जाके द्वितीय स्थान पे बैठा हुआ है। यानी लगन कुंडली को अगर हम देखें खाली तो ये कुंडली प्रेम विवाह नहीं दिखाती। अब हम इस लड़के की चंद्र कुंडली देखेंगे। चंद्र कुंडली में पंचम भाव का स्वामी बुध एकादश भाव में है, सप्तमेश सूर्य एकादश भाव में है और नववेश शुक्र भी एकादश भाव में है। इस प्रकार अगर लड़के की हम चंद्र कुंडली के बारे में विचार करें तो पंचमेश, सप्तमेश व नववेश की युति बनती है एकादश भाव में। इस प्रकार इस लड़के की कुंडली में 50 परसेंट विवाह का योग है। यानी लड़की की कुंडली अगर बात करें तो लड़की की कुंडली तो 100 परसेंट तैयार है कि शादी होनी चाहिए लड़की की कुंडली। पर अगर हम लड़के की कुंडली की तरफ़ आते हैं तो हमें पता लगता है कि खाली 50 परसेंट योग कुंडली में बन रहे हैं। फिर कुंडली में दो तीन बातें आप देखिए कि लड़के के द्वितीय भाव में चंद्रमा विद्यमान है। जब द्वितीय भाव में किसी जातक के चंद्रमा विद्यमान होता है तो वो जातक जो है माता से प्रभावित होता है। ऐसा जातक कुछ भी करता है अपनी माता के कहने पे ही करता है। और क्योंकि माता का कारक ग्रह चंद्रमा कुटुंब भाव में विद्यमान है तो उस जातक की शादी के बाद भी उसके कुटुंब में उसकी माँ का दखल बहुत होता है। यानी वो लड़का वही करेगा जो उसकी माँ कहेगी। तो ऐसी स्थिति में ये काफ़ी संभावना है कि ये लड़का अपनी शादी का निर्णय जब ले तो पूरी तरह से माता पर प्रभावित हो। दूसरा, इस लड़के के द्वादश भाव में सूर्य है। द्वादश भाव में जब सूर्य होता है, उसका एक योग तो ये होता है कि जातक की आराम से सरकारी नौकरी लग जाती है, जो इस लड़के की सरकारी नौकरी लग गई। साथ ही द्वादश भाव में जो सूर्य है, उसके संग भाग्येश बुध की भी होती है, नवेश भी द्वादश भाव में गया हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि ये लड़का अपने पिता से बहुत प्रभावित होगा और पिता से प्रभावित होने के कारण क्या है कि माता पिता के प्रभाव में आकर ये श्रम डिसीजन लेने में थोड़ा हिचकिचाए। दूसरा, मैंने लिखा भी है कि मकर लगन का स्वामी होता है शनि, तो मकर लगन के जातक जो हैं सामाजिक बंधना बंधन व परंपरा को तोड़ने में थोड़ा सा हिचकिचाते हैं, तो इसलिए उनके लिए इतना अचानक संभव नहीं है कि हम डिसीजन ले पाएं। जबकि ये लड़की जो है कर्क लगन की है, जिसका स्वामी है चंद्रमा, तो चंद्रमा जो है भावनाओं का ग्रह है, चंद्रमा मन का कारक है। तो ऐसा जात, ऐसी जाति का तो वही करेगी जो उसका मन कहेगा, मन का पूरा कंट्रोल है। और ये लड़का क्योंकि शनि प्रधान है, लड़का थोड़ा सा इतना जल्दी सेंसिटिव भी नहीं होता। दूसरा, इसके ऊपर माता पिता का पूरा प्रभाव है, तो ये लड़का इतनी जल्दी डिसीजन नहीं लेगा। इसलिए इस प्रेम विवाह में कई तरह की बाधाएं हैं। फिर आप बाधाओं का लड़की की कुंडली से भी देख सकते हैं कि जहाँ पे जो पंचमेश और सप्तमेश की युति हुई है, उसके संग शुक्र तो विद्यमान है मकर राशि का। मकर राशि का शुक्र जो विद्यमान है वो एकादश भाव का स्वामी होकर विद्यमान है और कर्क लगन में एकादश भाव बाधा स्थान कहलाता है, यानी बाधा स्थान का स्वामी भी सप्तम भाव में शामिल हो गया। इस प्रकार ये तय है कि इनके प्रेम विवाह में किसी ना किसी प्रकार की बाधा जरूर आएगी और वो बाधा आ रही है कि वो लड़का भी डिसीजन नहीं ले पा रहा, अभी नहीं तय पा रहा है कि इनकी शादी होती है कि नहीं होती, क्योंकि पंचमेश और सप्तमेश की जो युति हुई है उसमें बाधा स्थान का स्वामी शुक्र भी शामिल है। इसी प्रकार हम इस लड़के की शादी की बात करें तो इनकी ये जो बुध शुक्र और वह बुध की युति द्वादश भाव में हुई है, उसके संग अष्टमेश सूर्य की भी युति है, तो यानी प्रेम विवाह के योग में रुकावट आ रही है। और यहाँ भी आप देखिए कि यहाँ पे जो पंचमेश बुध है वो अष्टमेश भी है, तो इस प्रकार से इनके प्रेम विवाह में कहीं ना कहीं तरह की रुकावटें आ रही हैं। और अगर ये प्रेम विवाह होता है तो उस प्रेम विवाह के लिए अगर माने कि उपयुक्त समय क्या होगा, आप देखिए दोनों का, एक का कर्क लगन है, एक का मकर लगन है, यानी एक का कर्क लगन और मकर लगन में सब, मकर राशि सप्तम भाव में और मकर राशि लगन में और सप्तम भाव में कर्क राशि। अभी वर्ष 2020 में गोचर आ रहा है जिसमें शनि व गुरु जो हैं दोनों मकर राशि में भ्रमण करेंगे। और उसमें आप देखिए कि मंगल की भूमिका देखिए कि वर्ष 2020 जब आरंभ होगा तो मंगल जो है वृश्चिक राशि में होगा। और हम लड़की की कुंडली की बात करें तो एक समय ऐसा आएगा कि मार्च और जून में कि मंगल मकर राशि में होगा और उसके साथ शनि व गुरु की भी युति होगी। और हम लड़के की बात करें तो लड़के की कुंडली में एकादश भाव का स्वामी मंगल है, वो भी वर्ष के आरंभ में एकादश भाव में होगा और वो भी यहाँ पर लगन में आ जाएगा मकर राशि में मंगल, गुरु व शनि की युति होगी। इस प्रकार अगर ये लड़का लड़की अपना विवाह करना चाहते हैं तो जरूरी है कि वो वर्ष 2020 का चयन करें, क्योंकि ये गोचर एक तो वर्ष 2020 में रहेगा और एक 2021 में रहेगा। इसलिए अगर इनका विवाह हो जाता है वर्ष 2020 या 2021 में तो ये विवाह बहुत बढ़िया रहेगा। पर मैं आपको क्लियर बता दूं कि इन लोगों की जीवन में प्रेम विवाह का योग तो दोनों की कुंडली में है, पर दाम्पत्य जीवन का सुख नहीं है। दाम्पत्य जीवन में इनको हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम आएगी, ये चाहे प्रेम विवाह भी कर लें, पर दाम्पत्य जीवन में इनको कोई ना कोई बाधा आएगी, क्योंकि जो ग्रह इनकी शादी होने में रोक लगा रहे हैं वो इनके दाम्पत्य जीवन में भी किसी प्रकार का रोक लगाएंगे। इस प्रकार इस कुंडली विश्लेषण में हमें जाना कि इस प्रेम विवाह का पूरा निर्णय अब लड़के पर जाता है कि लड़का क्या डिसीजन लेता है, लड़का माता के प्रभाव से कितना निकलता है, पिता के प्रभाव से कितना निकलता है। अगर लड़का माता पिता के प्रभाव से नहीं निकल पाया तो ये प्रेम विवाह नहीं हो सकता। इसके साथ ही दर्शकों, मैं आशा करती हूँ आपको मेरा कुंडली विश्लेषण पसंद आया होगा। इसके साथ ही मेरी आपसे प्रार्थना है कि अपना वीडियो समाप्त करने से पहले कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।